पचास से जादा वीडियोज हो गए बट यू डोंट नो हूँ आएम हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई यूट्यूब चैनल आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैं कौन हूँ मैंने यूट्यूब चैनल क्यों स्टार्ट किया और इस यूट्यूब चैनल से आप क्या एक्सपर्ट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते है मेरा नाम अरजुन सरजदेव है मैं एक बुक रिव्यूवर हूँ एक कॉंटेंट क्रेटर हूँ एक यूट्यूबर हूँ तो अब next question यह आता है कि मैंने अपना YouTube channel क्यों start किया तो उसका सबसे पहला reason यह है कि करके इंडिया में video consumption बहुत ज़्यादा बढ़ गया है maybe it reels, shots या YouTube के वीडियो सब में consumption बहुत ज़्यादा बढ़ गया है अगर आपको नहीं पता है तो मेरे Instagram पे एक page है silly reader के नाम से जहाँ पे 48,000 से ज़्यादा followers है मेरे और मैं वाँ पे book के around में बाते करता हूँ और जैसे ही में को ये चीज़ क्लिक हुई की करके video consumption actually में ज़्यादा बढ़ गया है तो में को लगा के करके है अपनी story जो मैं चीज़े book से सीखता हूँ या reading के around में मेरी thinking है उसको है ना video format में शेर करना बहुत ज़्यादा easy है और video formats है ना मैं ज़्यादा लोगों तक पहुझ पाऊंगा मेरी scalability और leverage बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे लोगों तक पहुझने के और YouTube खुद में एक search engine है जहां पे आप कोई भी topic को search करके उस particular topic के उपर में वीडियो को देख सकते हो तो है ना YouTube के search engine होने के कारण में आपके discover होने के probability बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है जो की Instagram में possible नहीं है आप है ना कोई भी चीज़ को YouTube पे search करते हो how to do this, how to do that but है ना आप कभी भी वो चीज़ है ना Instagram पे नहीं करोगे और Instagram का यह major problem है और YouTube पे और organically grow करने के जो chances है ना वो बहुत ज़्यादा है और एक और major चीज़ यह थी कि करके books ने मेरे life बहुत ज़्यादा चेंज किये और जो mindset shift मेरे अंदर में है ना चीज़ें मैं आपके साथ में share करना चाहता था maybe trading, maybe the mental framework that I use or the habits that I have वो चीज़ें है ना मैं आपके साथ में share करना चाहता था और में को लगा कि करके ना video format is the best format to share these things with you जो की Instagram पे possible नहीं है and that's why I started my YouTube channel so the next thing is कि कि आप मेरे चैनल से क्या क्या चीज़े expect कर सकते हैं तो मैं हमेशा mental frameworks and mental models की बाते करते रहूँगा कि आप अपनी life को और अपनी decision making को और better कैसे बना सकते हो मैं हमेशा book learnings book से मैंने क्या सीखा है book reviews and कोई topic के उपर मैं जैसे spirituality, habits, mindset, time management इनके उपर में कुणसी books बहुत अच्छी है तो book recommendations हमेशा share करता रहूँगा और साथ साथ मैं है न मैं reading tips भी share करूँगा कि करके मैं कैसे एक effective reader बना और कैसे आप एक effective reader बन सकते हो और छोटी छोटी tips जिससे आप अपनी life को और better and सुकून से जी सकते हैं और जाते जाते हैं एक request है आप सब लोगों से कि करके I am always open to feedback क्योंकि अगर मुझे feedback नहीं मिलेगा ना तो मुझे समझ में कभी नहीं आने वाला है कि मैं किस चीज़ पर improve कर सकता हूँ तो अगर आपको मैं कोई भी feedback देना है ना तो मेरे comment section आपके लिए हमेशा खुले हुए अब प्लीज वहाँ पर जो भी feedback देना चाहते है उस feedback को दीजिए और आपकी feedback को मैं अच्छी तरीके से consider करने वाला हूँ So that was it, मैं कौन हूँ, यह चैनल मैंने क्यों बना है और यह चैनल से आप क्या expect कर सकते हैं यह चीज़े मैंने cover कर लिया है So मिलते हैं future videos में तब तक keep reading and keep smiling, bye bye